नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं बात करने वाली हूँ मोथा घास की। मोथा एक तरह की घास है जो किसानों के लिए सरदर्द बनी रहती है। मोथा घास खेती के लिए अभिशाप मानी जाती है क्योंकि यह इतनी तेज़ी से फैलती है कि खेतों में लगी फसल को बर्बाद कर देती है। अधिकांश लोग मोथा को बेकार ही मानते हैं, लेकिन यह पूरी तरह सच नहीं है। असलियत यह है कि मोथा आपके लिए वरदान की तरह है। जी हाँ, जिस मोथा घास को खेतों की फसल नष्ट करने वाली घास माना जाता है, वह एक औषधि भी है। इसका लैटिन नेम साइप्रस रोटेंडस है। इसे मुस्तक या नागरमोथा भी कहते हैं। यह सुअर का प्रिय भोजन होता है। सुअर इसकी जड़ खोदकर इसकी कंद को खाते हैं। मोथा में प्रोटीन, स्टार्च और कई कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं। यह स्त्रियों के मासिक धर्म की रामबाण औषध है। यह पाचन अच्छा रख उदर रोग ठीक करती है। बुखार और गठिया बाय में यह फायदेमंद होती है। दोस्तों, मोथा घास भारत के जलीय स्थानों अधिकांशतः नालों और नदियों के किनारे नमी वाली जगह पर पैदा होती है। यह घास बहुवर्षीय होती है। छोटी झाड़ी एक से दो फुट ऊंची होती है। इसका पतला कांड गहरे हरे रंग का भूमिगत कंद के बीच से निकलता है, जो ऊपरी भाग में त्रिकोणाकार होता है। इसके पत्ते लंबे, पतले और नुकीले होते हैं। इसके फूल जुलाई में और फल दिसंबर में लगते हैं। इसकी जड़ अंडाकार, बाहर कृष्ण वर्ण की, लकड़ी के समान गोल आकार की सुगंधित होती है, जो तोड़ने पर भीतर श्वेत वर्ण की होती है। जड़ लगभग एक सेंटीमीटर लंबी और डेढ़ से दो सेंटीमीटर व्यास की, प्रकंदयुक्त तथा धागों के समान रोमों से ढकी होती है। मोथा की जड़ या प्रकंद, जिसे राइजोम कहते हैं, इसका ही चिकित्सीय प्रयोग किया जाता है। मोथा घास मेघ के सदृश श्यामवर्ण या जल से संबंध होने के कारण इसे वारिद भी कहते हैं। संस्कृत में मुस्ता या मुस्तक कहते हैं। इंग्लिश में नट ग्रास या कोको ग्रास कहते हैं। उर्दू में सदकुफी, उड़िया में मुथा, कन्नड़ में भद्रहुल्लू या कोरनारी, तेलुगु में तुंगमुस्ते या भद्रमुस्ते, नेपाली में कसुर कहते हैं। दोस्तों, यह थी पूरी मोथा घास की पहचान। आइए जानते हैं इसके फ़ायदों के बारे में, जिसे जानकर आप इसका उपयोग कर सकें।
दोस्तों, स्त्रियों के मासिक धर्म की अनियमितता में मोथा घास पीसकर गुड़ मिलाकर गोली बनाकर सुबह शाम लेने से फायदा होता है। बुखार में लगने वाली बार बार प्यास या प्यास न लग रही हो, सिर्फ बुखार हो, उसमें मोथा, पित्त पापड़ा और उशीर देने से ज्वर में शांति मिलती है। अरुचि या अपचन में या आपकी जठराग्नि मंद हो गई है, आपको भूख नहीं लगती है या खाना नहीं पच रहा है, तो मोथा, सौंठ और हरड़ का चूर्ण बराबर मात्रा में लेकर गर्म पानी के साथ सेवन करें। इससे आपको ज़रूर ही फ़ायदा होगा। आँखों के रोग या आँखों में होने वाली कंजक्टिवाइटिस में मोथा की जड़ घी में भूनकर पानी में घिस लें। रात को आँखों में काजल की तरह इसे लगाएं। इससे आपके आँखों के रोग ठीक हो जाएंगे। पेट के रोगों की यह अमृत बूटी है। 50 ग्राम मोथा घास को 400 ml दूध या 1 लीटर जल में दूध शेष रहने तक उबालकर ठंडा कर लें। इस मिश्रण को पीने से आंवयुक्त पेचिश तथा पेट दर्द ठीक होता है या फिर मोथा घास की चटनी बनाकर शहद मिलाकर इसका सेवन करें। दोस्तों, गठिया में मोथा घास, आंवला तथा हल्दी को समान मात्रा में मिलाकर काढ़ा बनाएं। इसके सेवन से गठिया रोग में लाभ होता है। मोथा के कंद को पीसकर लगाने से भी दर्द में लाभ होगा। कुष्ठ रोग में काले तिल में बाकुची चूर्ण और मोथा चूर्ण को मिलाकर गुड़ के साथ सेवन करने से आराम होता है। दोस्तों, यह थे मोथा घास के फ़ायदे। आज के बाद आपको जब कभी भी मोथा घास दिखाई दे तो उसका उपयोग ज़रूर करें, उसे फेंकें ना। आपको अगर मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।